नमस्कार दोस्तों का फिर स्वागत है आपका Guru Classes चैनल पर। आप चैनल पर नए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं नए नए वीडियो डालता रहता हूँ, उसकी नोटिफिकेशन अब तक पहले पहुँच सके। तो देख सकते हैं दोस्तों, इस बार मैं नई खबर लाया हूँ, आप थंबनेल में देख लिए होंगे। देख सकते हैं MP में बच्चों का इंतजार बढ़ा, स्कूल Shiksha mantri बोले इकतीस जनवरी के बाद भी स्कूल काम चला व्यवस्था, ऑनलाइन पढ़ाई काम चलाओ व्यवस्था, ये सब है तो उसकी हम जानेंगे आगे। और ये वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आपको मैं दिखा रहा हूँ।
मध्य प्रदेश के स्कूल Shiksha mantri इंदर सिंह परमार ने स्कूलों के खुलने को लेकर बड़ा बयान दिया है। बैतूल में स्कूल Shiksha mantri इंदर सिंह परमार ने बुधवार को मीडिया को बताया।
ये स्कूल खोलना और बंद करना ये पूरा कोरोना की परिस्थिति पर निर्भर करता है। कोरोना का प्रभाव कम हुआ तो स्कूल खुल सकते हैं और प्रभाव ऐसा ही रहा या और बढ़ा तो अभी नहीं खुलेंगे।
Bureau report, Dainik Bhaskar.
तो आपने वीडियो देख लिया होगा, उसमें देख सकते हैं मध्य प्रदेश में अभी स्कूल खोलने नज़र नहीं आ रहे हैं। स्कूल से शिक्षा इंदर सिंह वर्मा ने कहा, इसके स्पष्ट संकेत दिए कि मंत्री इंदर सिंह परमार बैतूल पहुंचे रहे। तो उन्होंने कहा कि कोरोना के केस बढ़ रहे हैं, अगर ऐसी स्थिति रहेगी तो इकतीस जनवरी के बाद भी स्कूल खोलना मुश्किल होगा। मंत्री परमार सिंह ने कहा कि स्कूल खोलना या बंद करना संक्रमण की परिस्थिति पर निर्भर करता है। संक्रमण का प्रभाव कम हुआ तो स्कूल खोलेंगे, अगर ऐसा ही संक्रमण का प्रभाव रहा तो स्कूल नहीं। तो यहाँ पर समय पर समीक्षा करेंगे, फिर तय करेंगे कि स्कूल खोले जाएं या नहीं। मतलब इकतीस जनवरी आते आते तक उन लोगों ने उनकी बैठक एक रहेगी तो उसमें वो करेंगे समीक्षा कि क्लियर करेंगे स्कूल खोलें या ना खोलें। तो यहाँ पर ऐसी वीडियो के लिए मुझे फॉलो करते रहें, क्योंकि मैं इन सब की वीडियो डालता रहता हूँ, उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहले कर पहुँच सके, इसलिए प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखें। देख सकते हैं ऑनलाइन पढ़ाई काम चलाओ व्यवस्था। उन्होंने कहा कि आज की परिस्थिति में सभी की ऑनलाइन पढ़ाई नहीं हो सकती, सरकारी स्कूलों में तो यह बिल्कुल भी नहीं हो सकती। ऑनलाइन पढ़ाई एक काम चला व्यवस्था है, इसलिए हमने विद्यार्थी और शिक्षक दोनों से कहा कि वे एक दूसरे के संपर्क में रहें, जिससे पढ़ाई का निरंतर बनी रहे। सीएम चौहान जी ने स्कूल बंद करने के निर्देश। मध्य प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पंद्रह जनवरी से स्कूल बंद करने के निर्देश दिए थे। पंद्रह जनवरी को आप लोग को स्कूल मिल गया, निर्देश मिल गया होगा पंद्रह जनवरी को, इकतीस जनवरी तक बंद है ऐसा। तो यहाँ पर उसी की खबर छपी। इसके बाद भी ऑनलाइन क्लास चलाई जा रही है। मंत्री परमार ने कहा कि हम समीक्षा करेंगे, मतलब बैठक करेंगे। MP में चौबीस घंटे में आठ मौत हो गई, नौ हज़ार नौ सौ छियासठ पॉजिटिव मिले। मध्य प्रदेश चौबीस घंटे में आठ कोरोना संक्रमित की मौत हो गई। जो इंदौर जबलपुर में दो दो, भोपाल, छतरपुर, विदिशा और छतरपुर में एक एक कोरोना संक्रमित ने दम तोड़ा। प्रदेश में आठ दिन के अंदर इकतालीस संक्रमित जाने क्या हुआ। तो मुझे तो लगता नहीं कि स्कूल खोले जाएंगे। आप लोग की क्या राय है कमेंट बताना। मुझसे बात करना चाहते तो instragram में मुझे फॉलो करके रखें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।